हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी। मैं विपुल आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इस वीडियो के अंदर। बच्चों, जैसा कि हमारा ये संविधान का सेशन चल रहा था और संविधान के सेशन में आज पढ़ने जा रहे हैं sanvidhan ke bhag के बारे में, क्योंकि क्वेश्चन जो है बहुत ज़्यादा यहाँ से पूछा जाता है एग्जाम के अंदर। ठीक है बच्चों, तो आइए स्टार्ट करते हैं पहले प्रश्न से। तो आज का जो पहला प्रश्न है, भारतीय संविधान को कितने अध्याय में विभाजित किया गया है। ठीक है बच्चों, तो भारतीय जो संविधान को विभाजित किया गया वो 22 अध्यायों में। ठीक है बच्चों, 22 अध्यायों में भारतीय संविधान को विभाजित किया गया है। या फिर आपको यहाँ पे भाग भी, अध्याय की जगह आपको भाग भी दे सकता है, कितने भाग में विभाजित किया गया है, तो 22 भाग में विभाजित किया गया है। ठीक है, आइए आगे के प्रश्नों को देखते हैं। यहाँ पे अगला प्रश्न दिया गया है कि संविधान के किस भाग में संविधान संशोधन की प्रक्रिया का उल्लेख है। तो संविधान संशोधन जो कि 368 अनुच्छेद के तहत आता है, उसका जो उल्लेख है भाग 20 में किया गया है बच्चों। ठीक है ना, तो याद रखेंगे भाग 20 के अंदर जो है संविधान संशोधन का उल्लेख है बच्चों। ठीक है, चलिए आइए देखते हैं अगला प्रश्न। यहाँ पे अगला प्रश्न दिया गया है, संविधान के कौन से भाग में पंचायती राज से संबंधित प्रावधान शामिल है। तो पंचायती राज से संबंधित प्रावधान जो है आपके भाग 9 में है बच्चों। ठीक है, पंचायतें नाम से दिया गया है और उसमें 29 विषय दिए गए हैं बच्चों। ठीक है, तो याद रखेंगे पंचायती राज जो है आपके भाग 9 के अंदर है। फिर आइए देखते हैं अगला प्रश्न। तो अगला प्रश्न दिया गया है, संविधान के किस भाग में अस्थायी, याद रखिएगा बच्चों यहाँ पे अस्थायी, संक्रमणकालीन और विशेष प्रावधान दिए गए हैं। तो वो है आपका भाग 21, जिसमें कि आप कह सकते हैं कि जम्मू कश्मीर का जो धारा 370 था वो भी भाग 21 के अंदर था। नागालैंड असम के बारे में भी यहाँ पे विशेष प्रावधान किए गए हैं बच्चों। ठीक है, तो आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे। तो अगला प्रश्न हमारा है बच्चों कि निम्न में से संविधान का कौन सा भाग नगरपालिका से संबंधित है। तो याद रखिएगा पंचायतों से संबंधित है भाग 9 और नगरपालिका से संबंधित है भाग 9 ए। याद रहेगा भाग 9 ए जो है वो आपका नगरपालिका से संबंधित है बच्चों। तो याद रखेंगे जब भी पंचायतों के बारे में पूछेगा तो भाग 9, लेकिन नगरपालिका का पूछेगा तो 9 ए शामिल किया गया। ठीक है बच्चों, चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न दिया गया है यहाँ पे, संविधान के किस भाग में नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख किया गया है। तो याद रखेंगे भाग 4 के अंदर जो है नीति निर्देशक तत्वों का जो है उल्लेख किया गया है, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट ये प्रश्न है और यहाँ से सारे के सारे क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं बच्चों। ठीक है ना, तो नीति निर्देशक तत्व जो है 36 अनुच्छेद 36 से लेकर के अनुच्छेद 51 तक इसका उल्लेख किया गया है बच्चों। चलिए आगे देखते हैं यहाँ पे।
अगला प्रश्न दिया गया है कि sanvidhan ke bhag एक में निम्न में से किसका वर्णन है? तो आप देखेंगे sanvidhan ke bhag एक में जो है संघ और उसका राज्य क्षेत्र, याद रखेंगे संघ और उसका राज्य क्षेत्र जो है वो भाग एक के अंदर है। तो आपका आंसर कौन सा होगा? एक सही होगा। ठीक है, चलते हैं अगले प्रश्न के ऊपर। अगला प्रश्न यहाँ पे दिया गया है, भारतीय संविधान में किस भाग में जो है मूल अधिकार की व्यवस्था की गई है? तो मूल अधिकार जो है भाग तीन में है और इस भाग तीन को जो है संविधान का मैग्ना कार्टा भी कहते हैं। तो इसलिए आप याद रखेंगे कि मूल अधिकार जो है भाग तीन के अंदर है बच्चों। अगला देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न दिया गया, भारतीय नागरिकों के लिए मूल कर्तव्य का विवरण संविधान के किस भाग में है? तो याद रखेंगे मूल कर्तव्य जो है भाग चार ए में है, क्योंकि अगर भाग चार कहेगा तो नीति निर्देशक तत्व हैं उसके अंदर, लेकिन भाग चार ए कहेगा तो मूल कर्तव्य हैं जो कि सोवियत संघ से लिया गया है बच्चों। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं यहाँ पे अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, sanvidhan ke bhag आठ में निम्न में से किसकी व्यवस्था की गई है? तो भाग आठ में जो है वो व्यवस्था की गई है केंद्र शासित प्रदेश की। तो आप याद रखेंगे भाग आठ में कौन है? तो केंद्र शासित प्रदेश है। नगरपालिका किसमें है? तो नौ ए में है, मैंने आपको बताया था। और राज्यों की बात कहेगा तो जो राज्य हैं वो भाग छः के अंदर है, और केंद्र की बात कहेगा तो केंद्र जो है भाग पाँच के अंदर है बच्चों। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं यहाँ पे, चलते हैं आगे। अगला प्रश्न यहाँ पे दिया गया है, संघ कार्यपालिका, संघीय कार्यपालिका की व्यवस्था संविधान के किस भाग में की गई है? तो मैंने आपको अभी बताया कि जो केंद्र की व्यवस्था है वो भाग पाँच में है, तो जाहिर सी बात है केंद्र की ही तो संघीय कार्यपालिका होती है, इसलिए आप कहेंगे भाग पाँच के अंदर जो है वो संघीय कार्यपालिका की व्यवस्था की गई है, तो आपका ऑप्शन सी रहेगा। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं यहाँ पे। अगला प्रश्न होने वाला है कि संविधान के किस भाग में नागरिकता का उल्लेख किया गया है? तो भाग दो में जो है नागरिकता का उल्लेख किया गया है बच्चों। तो जो भी भारत की नागरिकता है इसका उल्लेख जो है आप याद रखेंगे भाग दो में किया गया है। ठीक है, आइए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न दिया गया है यहाँ पे कि भारतीय संविधान के किस भाग में आपातकालीन उपबंधों की व्यवस्था की गई। आपातकालीन उपबंध याद रखिएगा, ये जो आपातकालीन उपबंध है राष्ट्रपति के द्वारा तीन सौ बावन या फिर तीन सौ छप्पन है या फिर तीन सौ साठ है, उसका उल्लेख जो है भाग अट्ठारह के अंदर किया गया बच्चों। ठीक है, भाग अट्ठारह के अंदर जो है आपातकालीन उपबंधों की चर्चा की गई है। आगे देखते हैं अगले प्रश्न में। तो अगले प्रश्न को देखेंगे तो संविधान के किस भाग में संघ और राज्यों के बीच संबंध की व्यवस्था की गई है? तो वो है आपका भाग ग्यारह बच्चों। ठीक है ना, भाग ग्यारह के अंदर जो है संघ और राज्यों के बीच संबंध की व्यवस्था की गई है। अगले प्रश्न को देखते हैं यहाँ पे। अगला प्रश्न दिया गया है कि संविधान के किस भाग में अनुसूचित और जनजाति क्षेत्रों की व्यवस्था की गई है? तो यहाँ पे आप देखेंगे वो है आपका भाग दस। भाग दस में अनुसूचित और जनजाति क्षेत्रों की व्यवस्था है यहाँ पे। अगले प्रश्न पे चलते हैं बच्चों। अगला प्रश्न दिया गया है कि भारत के संविधान के किस भाग में निर्वाचन आयोग की व्यवस्था है? निर्वाचन आयोग जो कि हमारे कह सकते हैं लोकसभा या विधानसभा की जो चुनाव में चुनाव को कराता है बच्चों, वो है आपके भाग पंद्रह के अंदर, ठीक है। तो भाग पंद्रह में निर्वाचन आयोग है भारत का। तो आइए देखते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न दिया गया है कि भारतीय संविधान के किस भाग में लोक सेवा आयोग की व्यवस्था की गई है? तो लोक सेवा आयोग जो है भाग चौदह के अंदर है बच्चों, ठीक है ना। अगर चौदह ए कहता तो वहाँ पे अधिकरणों की बात चल जाती, ठीक है ना, कि अधिकरणों की व्यवस्था चौदह ए में है। लेकिन अगर कहा जाए कि लोक सेवा आयोग की व्यवस्था जो है वो भाग चौदह के अंदर किया गया है। चलिए आगे देखते हैं यहाँ पे। अगला प्रश्न है कि संविधान के किस भाग में वित्त आयोग की व्यवस्था की गई है? तो याद रखिएगा वित्त आयोग जो है अनुच्छेद 280 के तहत आता है और ये भाग जो है आपका 12 है बच्चों। तो आप याद रखेंगे वित्त आयोग जो है भाग 12 के अंदर है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। तो अगला प्रश्न दिया गया है कि संविधान के किस भाग में राजभाषा का उल्लेख किया गया है बच्चों, ठीक है ना। संविधान के किस भाग में राजभाषा का उल्लेख है? तो आप याद रखेंगे जो संविधान की जो राजभाषा है वो है बच्चों भाग सत्रह के अंदर, ठीक है ना। भाग सत्रह के अंदर जो है राजभाषा का उल्लेख किया गया है। चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं। लेकिन चलिए यहाँ तक जो है आपका पूरा का पूरा मैंने जो भी इंपॉर्टेंट प्रश्न थे बच्चों वो मैंने आपके पूरा करा दिए हैं। तो आज का सेशन कैसा लगा है कमेंट करके आप लोग ज़रूर बताइएगा। अगर सेशन अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, वीडियो को शेयर करिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा बच्चों। आज के लिए इतना ही, जय हिंद।